Article five six seven होने के बाद अब हम लोग बात करते हैं Article 8 के बारे में। तो Article 8 बोलता है कि कोई भी इंसान भारतीय ओरिजिन का हो, जो भारत में पैदा हुआ हो, वो भारत का सिटीजनशिप कैसे ले सकता है या वो भारत का सिटीजनशिप कैसे माना जा सकता है कि वो भारत का नागरिक है। तो इसके बारे में constitution बताता है Article 8 के अंदर कि कोई भी आदमी जो कि जिसके पापा मम्मी मतलब पेरेंट्स या उनके दादा दादी ग्रैंड पेरेंट्स जो कि भारत में पैदा हुए थे, भारत मतलब जो तभी गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट मतलब पूरा पाकिस्तान इंडिया जो भी था उस समय, वो भारत का एरिया में अगर पैदा हुए थे, और जो भी या फिर ऐसा कोई आदमी जो भारत से बाहर रह रहा है, मतलब जिसका जो मम्मी पापा है या दादा दादी है वो भारत के ओरिजिन के हैं लेकिन वो भारत के बाहर में रह रहा है, मान लेते हैं कि कोई यूके में रह रहा है, तो उसको भी भारत का नागरिक माना जाएगा, लेकिन तभी जब वो वहाँ का जो डिप्लोमेटिक रिप्रेजेंटेटिव है, मतलब जो भारत का डिप्लोमेटिक रिप्रेजेंटेटिव है वहाँ, उससे वो एक तरीके से एप्लीकेशन से वो बोला गया, वो कहा गया हो उसको कि हाँ मैं भारत का नागरिक हूँ और यहाँ मैं रह रहा हूँ, ठीक है। तो अब हम लोग समझ गए कि कोई भी इंसान भारत का नागरिक कैसे माना जा सकता है। दो कंडीशन यहाँ पर बताया जा रहा है। पहला कि उसके मम्मी पापा मतलब पेरेंट्स या ग्रैंड पेरेंट्स इंडिया के निवासी हों, ठीक है। दूसरा कि अगर वो किसी भी विदेश में रह रहा है, प्रदेश में रह रहा है, तो भी वो इंडिया का नागरिक है ऐसा माना जाएगा जब वो भारत का जो काउंसलर है, मतलब जो भारत का वहाँ पे एक ऑफिस है, उसके द्वारा वो एप्लीकेशन में ये कहे कि हाँ हम जो है वो भारत का नागरिक है, वो सहमति दे कि हाँ मैं भारत का नागरिक हूँ, तब वो भारत का नागरिक ही माना जाएगा उस विदेश में भी, ठीक है। तो ये था अपना Article 8। अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा हो और Article 365 तक जानना हो तो प्लेलिस्ट में जाके, इस channel के प्लेलिस्ट में जाकर के चेक करें। और अगर ये वीडियो अच्छा लगा हो तो उसको लाइक करें, शेयर करें, इस पर कुछ भी पूछना हो तो कमेंट करें और channel को सब्सक्राइब करें। Thank you very much.